आखिरकार अब ये तै हो गया कि राहूल गांधी ही विपक्ष के नेता होंगे और इसी गोशना के साथ राहूल गांधी है वो अपनी नई जिम्मदारी के साथ एक साथ कई निशाने साधे सियासी जानकार कहते हैं यहाँ पर राहूल गांधी के नेता विपक्ष होने के साथ ही CVC चुनावायोग, CBI समेच संस्थाओं के प्रमुकों की नियुकती में सकरात्म भूमिका वो निभा पाएंगे हाला कि कॉंग्रेस के सत्ता से बाहर जाने के 10 साल बात ये पहला मौका है जब कॉंग्रेस के नेता को प्रतिपक्ष बनने का मौका मिला है सियासी जानकारों का कहना है कि राहूल गांधी के नेता प्रतिपक्ष बनने से न सिर्फ कॉंगर्स पाठी बलकि समूचे विपक्ष को एक मजबूत चेहरा मिला है सियासी गलियारों में ये कहा जा रहा है कि राहूल गांधी के नेता प्रतिपक्ष बनने से उन सहयोगी दलों के नेताओं को भी एक तरह से संदेश जाएगा जो राहूल गांधी के नेत्रित में समय समय पर खामिया निकालते रहे हैं राजनितिक जानकार कहते हैं कि राहूल गांधी के नेता प्रतिपक्ष बनने से एक तो उनकी स्विकारिता गडवंधन के सभी दलों में होगी और ऐसा होने से उनकी छवी भी जो राजनितिक दलों में है वो बदलेगी सियासी तोर पर राहूल गांधी को सीधा फाइदा मिलने वाला है नेता प्रतिपक्ष बन कर राजनेतिक जानकार कहते हैं कि इंडी गडवंधन के कुछ बड़े नेता अंदर खाने राहूल गांधी की वरिष्टता क्रम को स्विकार नहीं कर पार है भले ये बात खुल कर सामने ना आ रही हो लेकिन कई मौकों पर अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग दलों के नेताओं ने राहूल गांधी पर सवालिया निशान उठाएं अब जब विपक्ष के नेता के तोर पर राहूल गांधी का नाम तै हो चुका है तो उन सभी नेताओं में भी राहूल गांधी को लेकर स्विकारिता होना लाजमी है ऐसे मौके पर राहूल गांधी अगर अपनी सुविकारिता के साथ सभी राजनितिक दल खासतोर से अपने गटबंधन के नेताओं से बहतर सामंजे से बनाते हैं तो उनके लिए ये उपलब्धी भी होगी जिसका की उनका भविश्य जो सियासी भविश्य है उसको थोड़ा और इन्हांस मिलेगा फायदा मिलेगा सियासी जानकार यह भी कहते हैं कि राहूल गांधी के नेता विपक्ष बनने से एक तो विपक्षी नेता के तौर पर वो मुखर आवाज बन कर उभरेंगे और सियासी जानकारी अभी कहते हैं कि बीते कुछ समय से जिस तरीके से राहुल गांधी के भाषणों में तीखा पन दिखा है वो नेता विपक्ष के तौर पर संसदने का लग चाप भी छोड़ सकते हैं खास तोर से नेता विपक्ष के तौर पर दिये जाने वाले भाषणों से राहुल गांधी के एक अलग छवी निखर कर सामने आएगी जिससे उनकी छवी में भी जो निखार होगा वो उनके राजनितिक भविश्य को और आगे बढ़ाएगा इसके साथ ही बड़ी जिम्मेदा के लिए वो और एक्टिव होंगे परिपक्व होंगे नेता प्रतिपक्ष को कैमिनेट मंतरी का दर्जा मिलता है तमाम नियुक्तियों में उनकी राय महतपून होती है राजनितिक जानकारों का कहना है कि CBI हो ED हो तमाम अन्य प्रमुक जांच एजंसियों में होने वाली नि भूमिका निभाएंगे इस के लामा कई प्रमुक नियुक्तियों समेत महतपून फैसलों में नेता प्रतिपक्ष की बड़ी भूमिका होती है इस लिहास से राहूल गांधी अपनी विपक्ष की नेता के महतपून भूमिका के साथ बड़े फैसले में अपनी जिम्मेदारी से अब लोगों को अवगत कराएंगे और लोगों के साथ साथ उनके खुद के राजनितिक भविश्य में भी एक कह लिजे कि एक उठाव दिखाई पड़ेगा एक इन्हांस दिखाई पड़ेगा आपको बताते हैं लोकसुभा में नेता प्रतिपक्ष का पत काफी एहम होता ह नेता प्रतिपक्ष विपक्ष का चैरा होने के साथ सी कई एहम कमीटियों का हिस्सा होता है CBI हो, ED हो, केंदरी जांच एजनसियां हो, इनके डिरेक्टर चुर्नने के जो प्रोसेस होती है उसमें भी नेता विपक्ष का ये व्यक्ति स्टाब मिल होता है इसके अलावा Central Vigilance Commission, सूचना आयूक और लोकपाल के नियुक्ती में नेता प्रतिपक्ष की राय ली जाती है नेता प्रतिपक्ष को कैबिनेट मंत्री के बराबर सैलरी, भत्ते और सुविधाय मिलती है उन्हें कैबिनेट मंत्री की तरह ही बंगला ड्राइवर सहित कार और चौदलों का स्टाप भी मिलता है फिलाल नेता प्रतिपक्ष बनने के साथ ही राहूल के राजनेतिक करियर में एक बड़ा इन्हेंस जरूर नजर आएगा